Hello friends, welcome back to our YouTube channel Omega Information. आज हम बात करेंगे different modes of transferring fund, यानी ऐसे कौन कौन से तरीके हैं जिससे हम फंड ट्रांसफ़र कर सकते हैं। I am sure हम सब इसे यूज़ करते हैं, पर हमें ये नहीं पता कि कौन से ट्रांजैक्शन के लिए कौन सा मोड सबसे ज़्यादा अप्रोप्रिएट है या हम किस मोड से सबसे ज़्यादा बेनिफिट ले सकते हैं। I am sure आज के ज़माने में हर कोई ऑनलाइन ट्रांजैक्शंस करता है, पर क्या हम ये जानते हैं कि हमारे ट्रांजैक्शन के नेचर पर डिपेंड करता है कि उस पर कितनी ट्रांजैक्शनल फ़ी लगेगी। बैंक एक सर्टन अमाउंट चार्ज करता है हर एक ट्रांजैक्शन के ऊपर। सो कौन सा फंड इमीडिएट ट्रांसफ़र हो जाता है, किस फंड को ट्रांसफ़र होने में टाइम लगता है, बात करेंगे ऐसे कुछ क्वेश्चंस पर। सो जो फ्रेंड्स हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं, प्लीज़ लाइक करें हमारी वीडियो को और सब्सक्राइब करें हमारा चैनल ऐसी और वीडियोस देखने के लिए। तो सबसे पहले हम बात करेंगे IMPS की। IMPS का मतलब इमीडिएट पेमेंट सर्विस होता है। ये आप 24/7 कहीं से भी कर सकते हैं। So minimum and maximum amount 1 rupee to 2 lakh rupees तक आप इसमें भेज सकते हैं। सेम टाइम पे अमाउंट आपके अकाउंट से डिडक्ट होता है और सेम टाइम पे अमाउंट रिफ्लेक्ट होने भी स्टार्ट हो जाएगा। सबसे बेस्ट बात ये कि IMPS में आपको Beneficiary की डिटेल ऐड करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। बैंक एक MMID provide करता है जिसकी हेल्प से हम IMPS direct कर सकते हैं। IMPS पे चार्जेस 1 to 25 rupees तक मैक्सिमम लगते हैं। IMPS चाहे आप नेशनल हॉलीडे हो चाहे आप वीकेंड हो, आप कभी भी कहीं से भी ट्रांसफ़र कर सकते हैं। नेक्स्ट हम बात करेंगे NEFT की।
NEFT का मतलब नेशनल इलेक्ट्रॉनिक फंड ट्रांसफ़र है। ये भी हम 24/7 कर सकते हैं। वेयर इन पहले कुछ चार्जेस अप्लाई होते थे, बट अब NEFT पे कोई भी ट्रांजैक्शनल अमाउंट नहीं चार्ज होता है। NEFT हम ऑनलाइन एंड ऑफलाइन दोनों तरीके से कर सकते हैं। इन केस किसी के पास बैंक अकाउंट नहीं है, वो भी बैंक में जाकर NEFT के थ्रू किसी के भी अकाउंट में अमाउंट डिपॉजिट कर सकता है। NEFT में अमाउंट रिफ्लेक्ट होने में थोड़ा टाइम लगता है because ये बैच वाइज सेटल होते हैं। सो NEFT में minimum and maximum amount 1 to 2 lakh rupees तक होती है। अब बात करते हैं RTGS की। RTGS का मतलब रियल टाइम ग्रॉस सेटलमेंट है। फ्रेंड्स, इस मेथड में अमाउंट ट्रांसफरेबल थोड़ा सा ज़्यादा होता है, जो कि मिनिमम 2 लाख रुपीज़ होना चाहिए और मैक्सिमम आप कितना भी अमाउंट किसी के भी अकाउंट में ट्रांसफ़र कर सकते हैं। ये भी आप both online and offline transfer कर सकते हैं। सेम टाइम पे अमाउंट डिडक्शन होगा और सेम टाइम पे रिफ्लेक्ट होने स्टार्ट हो जाएगा। ज़्यादातर इस मेथड को बिजनेसमैन करते हैं because इसकी लोअर लिमिट ज़्यादा है।
सो ये थे different modes of transferring fund. So अगर आपको कम अमाउंट ट्रांसफ़र करना है तो आप NEFT का यूज़ कर सकते हैं। अगर आप चाहते हैं कि सेम टाइम पे अमाउंट Payee के अकाउंट में रिफ्लेक्ट होने स्टार्ट हो जाए तो आप IMPS का यूज़ कर सकते हैं। अगर आपकी ट्रांजैक्शनल वैल्यू ज़्यादा है so you can go for RTGS। So I hope आपको इन तीनों के बीच में डिफरेंस समझ आ गया होगा।
सो कैसी लगी ये वीडियो प्लीज़ कमेंट करके हमें ज़रूर बताइएगा।